मौलिक कर्तव्य, फंडामेंटल ड्यूटीज। हमारा संविधान देश के नागरिकों से कुछ कर्तव्यों के पालन की भी उम्मीद करता है, जो देश की एकता एवं अखंडता को अक्षुण्ण रखने के लिए आवश्यक है। देखिए बच्चों, अभी तक तो हम लोग संविधान में दिए गए अधिकारों के बारे में जानकारी ले रहे थे, लेकिन अब हम लोग पढ़ेंगे कर्तव्य। तो मौलिक कर्तव्य क्या क्या है, यानी हम सब नागरिक जो भारतीय लोग हैं, हम लोगों को ऐसे कौन-कौन से काम करने चाहिए जिससे हमारे देश की अखंडता, यानी हमारा देश टूटे नहीं, वो खंड खंड नहीं हो, अखंड रहे, और उसको किस तरह से हमें बचाए रखना है, उसकी एकता को बचाए रखना है, उसको आगे बढ़ाना है। तो इसके बारे में हम लोग जानकारियां लेंगे कि हमें कौन-कौन से ऐसे कर्तव्य हैं जिनका पालन जरूर करना चाहिए। संविधान में वर्णित मौलिक कर्तव्य निम्न प्रकार से हैं। पहला है संविधान का पालन और उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करना चाहिए। संविधान में लिखी गई बातों को तो हमें मानना ही चाहिए बच्चों, साथ ही हमें जैसे वहाँ के जो भी हमारे राष्ट्रीय संस्थानें हैं उनका भी आदर करना चाहिए। जैसे न्यायालय हो गया, राष्ट्रपति भवन हो गया, संसद भवन हो गया, लाल किला हो गया, ऐसे जगहों को भी हमें कभी भी ऐसे जगहों में कोई भी ऐसा आपत्तिजनक कार्य नहीं करना चाहिए जिससे हमारे देश को क्षति पहुंचे। फिर राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का भी आदर करना चाहिए। देखिए बच्चों, हम लोग 15 अगस्त और फिर 26 जनवरी के समय झंडोत्तोलन करते हैं, लेकिन आप कभी-कभी देखेंगे कि इस झंडोत्तोलन के बाद छोटे-छोटे जो हमारे भारत देश के जो राष्ट्रध्वज हैं वो रास्ते में बिखरे पड़े होते हैं, कोई उससे जूता चप्पल ऊपर से चला जा रहा है, कोई नाली में फेंक दिया है, कोई कुछ कर दिया है। तो ऐसी बातें बिल्कुल नहीं होनी चाहिए ऐसे, आ, क्योंकि वो राष्ट्रध्वज है हमारा, वो हमारा सम्मान है, हमारे देश का सम्मान है, तो हमें उसका हमेशा आदर करना चाहिए। साथ ही बच्चों राष्ट्रगान, आप लोग सब जनगण मन राष्ट्रगान गाते हैं ना, और हम लोग जब गाते हैं तो सब खड़े हो जाते हैं, गाते हैं एक साथ विद्यालय में, है ना, प्रार्थना के समय। लेकिन बच्चों कभी भी कहीं पे भी यदि हमें राष्ट्रगान सुनाई पड़े तो ये हमारा कर्तव्य है कि हम उसी समय वहां रुक जाएं और अपने देश के सम्मान के लिए वहां खड़े होके राष्ट्रगान को गाएं और उसका उचित सम्मान करें। दूसरा है स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को अपनाना चाहिए। बच्चों ऐसा है कि हमारे स्वतंत्रता जो है वो हमें एक दिन में तो मिली नहीं। आपको पता है कि हमारा देश जो है वो गुलामी की जंजीरों में किस तरह से जकड़ा हुआ था, ब्रिटिश साम्राज्य ने किस तरह से हमारे देश को लूटा, मारा, काटा, क्या नहीं किया। तो बच्चों अभी जब हमारा देश पूरा आज़ाद है और कितने लोगों ने अपने प्राणों की आहुति देके ये आज़ादी को खरीदा था, तो हमें क्या करना चाहिए? हमें इसका सम्मान करना चाहिए। हमें ऐसा कोई काम नहीं करना चाहिए जिससे कि हमारा देश फिर से कभी गुलाम बन सके।
भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता को अक्षुण्ण रखना चाहिए। पिछले ही बिंदु में हम लोग चर्चा कर रहे थे, गुलामी की बातें कर रहे थे। तो बच्चों, संप्रभुता कहीं ना कहीं उसी से जुड़ा हुआ शब्द है। संप्रभुता का अर्थ होता है एक देश के ऊपर शासन करने का पूरा अधिकार उसी देश की सरकार के पास होता है। सरकार चुनने से लेकर देश को चलाने के सारे निर्णय लेने का पूरा अधिकार उसी देश के सरकार के पास होता है। किसी भी बाहरी तत्व का कोई हस्तक्षेप नहीं होता है। तो बच्चों, ये संप्रभुता कब बची रहेगी? जब हम गुलाम नहीं होंगे। अगर हम गुलाम बन जाएँगे तो हमारी संप्रभुता छिन जाएगी। एकता और अखंडता। बच्चों, हमें धर्म के नाम पे, जाति के नाम पे आ, किसी भी सांस्कृतिक कोई भी विषय को लेके, खान पान को लेके, किसी भी बात को लेके हमें लड़ाई झगड़ा बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमें हमारा देश का संविधान यही सिखाता है कि हमें सबको मिलजुल के रहना चाहिए और तभी हमारा देश अखंड रहेगा, उसकी जो ये संप्रभुता, एकता और अखंडता है वो भी अक्षुण्ण रहेगी। अगला है देश की रक्षा और आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करनी चाहिए। बच्चों, ये भी उसी से तात्पर्य रखता है कि यदि फिर से हमारे देश में कोई ऐसी विपदा आती है और ऐसा कभी भी परिस्थिति गंभीर होता है जब हम सभी देशवासियों को, हमारे देश को हमारी ज़रूरत पड़ती है, तो हम सभी देशवासी कभी पीछे नहीं हटेंगे। हम अपनी देश की सेवा में अपने प्राणों को न्यौछावर करने को हमेशा तत्पर रहेंगे। भारत के सभी लोगों में समरसता और समान भ्रातृत्व की भावना का निर्माण तथा महिलाओं के सम्मान को ठेस पहुँचाने वाली प्रथाओं का त्याग करनी चाहिए। बच्चों, हमें सब एक दूसरे के साथ भाईचारा निभाना चाहिए, एक दूसरे के साथ मिलनसार भावना से जीवन यापन करना चाहिए। कभी भी जाति पाति या कोई भी सांस्कृतिक धर्म किसी को भी लेके लड़ाई नहीं करनी चाहिए, लेकिन साथ ही साथ महिलाओं का भी सम्मान करना चाहिए। बच्चों, आपको पता है ना हम लोग क्या अपने देश को बोलते हैं, भारत माता की जय। तो यदि हम लोग अपने ही देश में किसी महिला का, किसी लड़की का अपमान करते हैं तो हम अपनी मातृभूमि का अपमान कर रहे हैं, है ना। और महिलाओं का हम लोग कभी-कभी क्या करते हैं, अनजाने में ही सही हम लोग कभी-कभी शोषण भी कर देते हैं। जैसे कभी-कभी हम लोग क्या करते हैं, छोटी उम्र में ही उनकी शादी दे देते हैं, कभी लड़कियों को आगे पढ़ने से रोक दिया जाता है। तो ऐसी बातों को बिल्कुल नहीं होने दिया जाना चाहिए। जो लड़कियां हैं वो भी लड़कों के जैसी ही हैं, वो भी इंसान हैं, उनको भी समान दर्जा मिलना चाहिए।
सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा के महत्व को समझना और उसका परिरक्षण करना चाहिए। तो बच्चों, हमारा देश जो है वो विविध संस्कृति का देश है और हम लोग सब बहुत अपने संस्कृति पे गौरव भी महसूस करते हैं, गौरवान्वित होते हैं अपने परंपराओं पे, अपने संस्कृति पे, और होना भी चाहिए। तो इसके महत्व को हमें समझना चाहिए और इसकी परिरक्षण का मतलब होता है कि हमें इसको निभाते रहना चाहिए, इसका मान सम्मान करना चाहिए, आदर करना चाहिए। प्राकृतिक पर्यावरण जिसके अंतर्गत वन, झील, नदी और वन्य जीव हैं, की रक्षा एवं उसका संवर्धन करना चाहिए। तो बच्चों, जितनी भी प्राकृतिक पर्यावरण है इसकी रक्षा करने का जिम्मेवारी किस पे है? हम सबों पे है। हम सबों को इसका ध्यान रखना चाहिए, चाहे वो वन हो, चाहे वो झील हो, नदी हो, वन्य जीव हो, उनकी रक्षा करने का भी जिम्मेवारी हम सब नागरिकों की है। तो आ, हमें अपने प्राकृतिक पर्यावरण की भी रक्षा करनी चाहिए। वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानववाद और ज्ञानार्जन तथा सुधार की भावना का विकास करना चाहिए। यहाँ पे बच्चों वैज्ञानिक दृष्टिकोण का अर्थ है विज्ञान हमें क्या सिखाता है, कोई भी चीज को जांच परख कर उसके सत्य की जांच करना है ना। तो अगर हम लोगों का कभी-कभी क्या होता है, कुछ रूढ़िवादी विचारधाराएं ऐसी होती हैं जिनका कोई मापदंड नहीं होता है, और ऐसी बातों को हमें जरूर से जरूर वैज्ञानिक रूप से यानी तर्क वितर्क से सोच समझ के परख के देखना चाहिए कि ये बातें सच हैं भी या नहीं। तो हमारे विचारधाराओं में बदलाव की बात की जा रही है। फिर मानववाद, मानववाद का मतलब होता है सुख समृद्धि एवं शांति से परिपूर्ण जीवन के लिए सच्चरित्र तथा सदाचारी, जो उत्कृष्ट जीवन के लिए जरूरी है। यानी हम छल कपट किसी से नहीं करें, हमारे मन में किसी के प्रति द्वेष नहीं हो, गलत भावना नहीं हो, सच्चाई हो, ईमानदारी हो, झूठ नहीं बोले बात बात पे। तो इस तरह से हम लोग अपने जीवन में सुधार ला सकते हैं। ज्ञानार्जन की बातें बोले तो वो भी उन्हीं इन्हीं बातों से जुड़ी हुई है। सुधार की भावना यानी हम लोग कभी-कभी कुछ ऐसे विचारों में, ऐसी बातों में उलझ के रह जाते हैं, हम लोग आगे सोच नहीं पाते। तो हमें अपने भावनाओं को, अपने विचारों को सुधारने का जरूर से कोशिश करनी चाहिए। अगला बिंदु है सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखना चाहिए। तो सार्वजनिक संपत्ति का मतलब होता है बच्चों, जैसे विद्यालय हो गया आपका, सड़क जहाँ पे आप चलते हैं, पार्क जहाँ पे आप खेलते हैं, अस्पताल जहाँ पे आप इलाज करवाने जाते हैं, ट्रेन जिसमें आप चढ़ के कहीं दूर घूमने जाते हैं, है ना। तो ये सब सार्वजनिक संपत्तियां हैं और इनकी सुरक्षा का भी दायित्व हमारा ही है। हम लोग कभी-कभी क्या करते हैं, सार्वजनिक स्थलों पे थूक देते हैं, कभी-कभी हम लोग क्या करते हैं, कुछ खाते रहते हैं तो उसको भी हम लोग गिरा दिए, फेंक दिए। विद्यालय में भी कभी-कभी दीवारों पे हम लोग कोई आप लोग चीज भी देते हैं, है ना, पेंसिल से कुछ लिख दिए, है ना। कभी-कभी कुछ लोग तो वहाँ पे गंदी चीज़ों को फेंक भी देते हैं। तो बच्चों, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। उसकी सुरक्षा करनी चाहिए, उसका देखभाल करना चाहिए और उसका रख रखाव सही से करना चाहिए। अगला है व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करना चाहिए, जिससे राष्ट्र निरंतर विकास और उपलब्धि की नई ऊंचाइयों की ओर बढ़ सके। तो बच्चों, यहाँ पे यही बोला गया है कि हमें अपने आप को तो आगे बढ़ाना ही है, साथ में समाज के लोगों को भी लेके ही चलना है है ना? ऐसा नहीं कि हम अच्छे मुकाम तक पहुँच गए और हम समाज के बाकी लोगों की अवहेलना करें, माने उन्हें नहीं देखें, है ना? सबको लेके आगे बढ़ना चाहिए, तभी हमारा राष्ट्र आगे बढ़ेगा और हम लोग सभी विकास कर पाएँगे, नई उपलब्धियों को पा सकेंगे, नई ऊंचाइयों को पा सकेंगे। तो ये तभी संभव होगा जब हम लोग हमेशा प्रयासरत रहें आगे बढ़ने के लिए, अपने देश को आगे ले जाने के लिए। अगला है माता पिता या संरक्षक को छह वर्ष से चौदह वर्ष तक की आयु वाले अपने बालक या प्रतिपाल्य को शिक्षा के अवसर प्रदान करना चाहिए। तो बच्चों, ऐसा है कि आ, कोई भी माता पिता है या फिर वो हमें पालन पोषण करने वाले कोई हमारे बड़े हैं तो उनको छः वर्ष से लेके चौदह वर्ष तक के कोई भी बच्चे हैं तो उनको पढ़ने ज़रूर देना चाहिए, उनसे उनके शिक्षा का अधिकार नहीं छीनना चाहिए। अब हम लोग पढ़ेंगे धर्मनिरपेक्षता यानी सेकुलरिज्म। तो धर्मनिरपेक्षता का शाब्दिक अर्थ होता है धर्म के प्रति निरपेक्ष भाव का होना। इसका ये मतलब होता है बच्चों कि सभी धर्म को बराबर का दर्जा देना या बराबर का महत्व देना। भारत देश जो है, इसमें कितने ही धर्म के लोग रहते हैं, लेकिन सभी धर्म के लोग एक साथ मिलजुल के रहते हैं। सभी पर्व त्योहार एक दूसरे का मनाते भी हैं, सब एक साथ खाते भी हैं। और आप लोग तो विद्यालय जब आते हैं तो आपके कितने सारे दोस्त अलग अलग धर्म के भी होते हैं तो भी आप लोग सब एक ही जगह बैठते हैं, आप लोग एक ही साथ एमडीएम भी खाते हैं, आपको एक ही शिक्षक पढ़ाते हैं, है ना? तो इसी को धर्मनिरपेक्षता कहते हैं। और आप इसको गौर कीजिएगा कि आप जब प्रार्थना भी करते हैं तो वहाँ पे भी क्या किया जाता है, हम लोग जो गाना गाते हैं, तू ही राम है, तू रहीम है, तू करीम कृष्ण खुदा हुआ, क्योंकि यहाँ पे सभी धर्म के भगवानों को हम लोग पूजते हैं, क्योंकि हर धर्म हमें यही बताता है कि इंसान जो है वो सबसे बड़ा होता है। अब हम लोग देखेंगे मानवाधिकार क्या है। वैसे अधिकार जो व्यक्ति को उसके जन्म से प्राप्त होते हैं मानवाधिकार कहलाते हैं। इस प्रकार के अधिकारों को कोई भी सामाजिक या राजनीतिक व्यवस्था परिवर्तित नहीं कर सकती। मानव अधिकार से तात्पर्य उन सभी अधिकारों से है जो व्यक्ति के जीवन, स्वतंत्रता, समानता एवं प्रतिष्ठा से जुड़े हैं। इसमें संविधान में वर्णित मूल अधिकार के अलावा अंतर्राष्ट्रीय समझौते के फलस्वरूप संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा स्वीकार किए गए अधिकार भी शामिल है। इन अधिकारों में प्रदूषण मुक्त वातावरण में जीने का अधिकार, अभिरक्षा में यातनापूर्ण और अपमानजनक व्यवहार न होने संबंधी अधिकार तथा महिलाओं के साथ सम्मानजनक व्यवहार का अधिकार आदि सम्मिलित है।
बच्चों, हम लोग मानवाधिकार दिवस भी हर साल 10 दिसंबर को दुनिया भर में मनाते हैं और वर्ष 1948 में पहली बार संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा 10 दिसंबर को इसे मनाने की घोषणा की गई थी।